Lotus Ayurveda India में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। हमारे बहुत सारे व्यूअर्स ने ऐसा हमारे से पूछा है कि मैं अपने वाइफ को सेटिस्फाई नहीं कर पाता हूं, तो मुझे क्या करना चाहिए, कैसे मैं अपनी वाइफ को सेटिस्फाई बिस्तर पे कर सकूं। तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो आइए शुरू करते हैं। कई महिलाएं अपने दिल की बात खुलकर नहीं कह पाती हैं, यहाँ तक कि अपने पार्टनर या पति को भी ये खुलकर नहीं बताती हैं कि वे बिस्तर पे उनसे क्या चाहती हैं, जिसके कारण हमेशा ही पुरुषों के मन में ये सवाल रहता है कि स्त्री के मन को कैसे जाने। हालांकि महिलाओं की भावनाओं के बारे में जानना भी इतना मुश्किल नहीं है, बस ज़रूरी है कि आप उनकी बॉडी के बारे में जानें। जब आप ये जान लेंगे कि पत्नी को सेक्स के लिए कैसे मनाएं या स्त्री को जोश कब आता है, तो आपकी हर उलझन खुद ब खुद सुलझ जाएगी। यदि आप ये सेक्स के चरण अपने साथी के साथ अपनाएंगे तो आपकी सेक्स लाइफ को बेहतर होने में काफ़ी मदद मिलेगी। जब महिलाएं पुरुषों के साथ संबंध बनाती हैं तो उनकी ये इच्छा होती है कि शुरुआत में उनके साथ थोड़ा प्यार और जेंटल तरीके से पेश आए। दरअसल महिलाओं को सेक्स की शुरुआत धीमी पसंद आती है। बालों में हाथ फेरना, गर्दन पर प्यार से चूमना और आंखों में देखते हुए आगे बढ़ना उन्हें अच्छा लगता है। जब वे चाहें तो आप गति तेज कर सकते हैं, अपनी स्पीड आप बढ़ा सकते हैं। आमतौर पर पुरुषों और महिलाओं की बॉडी बस सेक्स के दौरान उनके रिस्पॉन्ड करने का तरीका अलग होता है। अगर आप अक्सर इस सवाल का जवाब खोजते हैं तो महिला कितनी देर में किसी पुरुष से संतुष्ट हो पाती है, तो बता दें कि महिलाओं को ऑर्गेनिज्म का एहसास करवाने के लिए फोर प्ले करना बेहद आवश्यक है। दरअसल महिला का शरीर थोड़ी देर बाद सेक्स के लिए तैयार होता है और इसलिए अगर सेक्स करने से पहले फोर प्ले किया जाता है तो महिला और पुरुष दोनों एक साथ ऑर्गेज्म का आनंद ले सकते हैं, यानी सेक्स का आनंद आप ले सकते हैं।
और मैं यहाँ यह भी कहना चाहूँगा, महिलाओं को फोर प्ले के दौरान होने वाली उत्तेजना एकदम अलग तरह की होती है। आमतौर पे यही माना जाता है कि पुरुष के लिंग का आकार सेक्स के दौरान मिलने वाली संतुष्टि को काफ़ी हद तक प्रभावित कर सकता है, जबकि ऐसा नहीं है। एक अध्ययन के मुताबिक एक बात सामने आई है कि अधिकतर महिलाएं इस विचार से असहमत हैं। कई महिलाओं के लिए यह अधिक मायने रखता है कि सेक्स के दौरान आप इसका उपयोग कैसे करते हैं। कई बार लिंग का साइज कम होने पर महिला अधिक संतुष्ट महसूस कर सकती है अगर पुरुष फोर प्ले सेक्स को एंजॉय करता है और पार्टनर की इच्छाओं पर फोकस करता है। यही एक मेन चीज़ है, महिलाओं की अपेक्षा पुरुष लिंग के आकार को लेकर ज़्यादा चिंतित रहते हैं कि मैं अपनी वाइफ को या अपनी गर्लफ्रेंड को सेटिस्फाई कर पाऊंगा या नहीं है। लेकिन महिला ऐसी नहीं सोचती। अगर आप फोर प्ले करते हैं, उसके बाद आप स्टार्ट होते हैं, तो आपकी पार्टनर आपसे सेटिस्फाई हो सकती है। लड़कियों के बारे में एक रोचक जानकारी यह भी है कि वह सेक्स के दौरान अक्सर कुछ नया करना चाहती हैं, समथिंग सम फैंटेसी। उनके मन में भी फैंटेसी कई तरह कई चीज़ों को लेकर होती है, लेकिन वे चाहती हैं कि उनका पार्टनर भी कुछ नया करे। यह उन्हें अधिक उत्तेजित करता है। वैसे कुछ नया करने करने का अर्थ सिर्फ सेक्स पोजीशन से नहीं जोड़ा है, बल्कि फोर प्ले के दौरान क्या क्या नया कर सकते हैं ये भी उन्हें उत्तेजित करता है। महिलाओं ने यह भी स्वीकार किया है कि वे चाहते हैं कि पुरुष सेक्स के दौरान उनके शरीर के हर अंग के साथ खेले। इतना ही नहीं, पुरुषों द्वारा मुंह से की गई शरारतें, आंखों में आंखें डालकर प्यार जताना और ओठों को उनके विभिन्न अंगों पर फिराना महिलाओं को बहुत अधिक भाता है। जब महिला की बॉडी की बात हो तो आपको यह भी जान लीजिए कि महिलाओं को अलग अलग पोजीशन में सेक्स करना काफ़ी अच्छा लगता है। वे हमेशा एक या दो तरह से ही सेक्स करना पसंद नहीं करती हैं। यह उन्हें बोरिंग लगता है और फिर वे सेक्स को एंजॉय नहीं कर पाती हैं। इसलिए जब आप अपने पार्टनर के साथ हों तो अलग अलग पोजीशन व स्टाइल में सेक्स करने की कोशिश करें, फिर देखिए आपको और आपकी पार्टनर को कितना आनंद मिलता है।
कई बार कपल्स के बीच ऐसा होता है कि वह पहले से ही रात का प्लान बना लेते हैं। इस स्थिति में अधिकतर महिलाएं खुद को रेडी नहीं कर पाती हैं। दरअसल जब महिलाओं को सेक्स करने के दिन और समय के बारे में पहले से ही पता होता है तो उनके मन में इसे लेकर कोई एक्साइटमेंट नहीं होती है। महिलाओं पर एक सर्वे में यह भी पता चला है कि महिलाएं खुद को तब अधिक उत्तेजित महसूस करती हैं जब उनके पार्टनर अचानक से उनके करीब आए। अब यकीनन इन फैक्ट्स को जानने के बाद आपके लिए बिस्तर पे अपनी पत्नी या पार्टनर को खुश करना बेहद आसान आ जाएगा। यहाँ पे महिलाओं को भी मैं बताना चाहता हूँ कि पुरुष को जोश किस समय सबसे ज़्यादा आता है। तो मेरा ऐसा मानना है कि सुबह पाँच बजे यानी सोकर उठने से ज़रा पहले पुरुषों के शरीर में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्तर पूरे दिन की अपेक्षा पच्चीस से पचास परसेंट अधिक होता है। इसका कारण है शरीर का पिट्यूटरी ग्लैंड जो पुरुषों में सेक्स हार्मोन तेजी से बनाता है वो अपना काम करता है। इसलिए पुरुष सुबह के वक्त ज़्यादा सेक्स करने में इंटरेस्ट रहते हैं। आपको अच्छा यौन संबंध बनाने के लिए मानसिक रूप से तैयार होने की ज़रूरत भी होती है। इसे धीमी गति से लें। अगर आप चाहते हैं कि आपका पार्टनर बिस्तर पर लंबे समय तक टिक जाए तो उसे धीमी गति से शुरू करने के लिए कहें। आप स्लो स्टार्ट करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। आजकल क्या है ना, बहुत सारे लोग जो है ना अपनी वाइफ या अपनी गर्लफ्रेंड के साथ सेक्स करते हैं तो वो एक्सप्रेस ट्रेन में सवार हो जाते हैं, जो गलत है। आप स्लोली स्लोली स्टार्ट करें, धीरे धीरे आप आगे बढ़ें तो आपको भी अच्छा लगेगा और आपकी पार्टनर को भी अच्छा लगेगा। पेल्विक फ्लोर व्यायाम करें, ये आपके लिए अच्छा है। और सेक्स करते वक्त अलग अलग पोजीशन में आप सेक्स कर सकते हैं। लेकिन महिलाओं का मानना है कि सुबह के समय उन्हें सेक्स करने में ज़्यादा आनंद आता है। जब वह सुबह के समय यौन संबंध बनाती हैं तो उन्हें जल्दी से संतुष्टि प्राप्त हो पाती है। यही कारण है कि ज़्यादातर महिलाएं सुबह के समय सेक्स करना ज़्यादा पसंद करती हैं।
पुरुष कितनी देर में संतुष्ट हो जाते हैं ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। पुरुष के अनुसार अगर आप तीन से सात मिनट के बीच स्खलित हो रहे हैं तो हो सकता है कि आपका पार्टनर संतुष्ट ना हो। अगर आपकी पार्टनर की सेक्सुअल ड्राइव आपसे ज़्यादा है तो तीन से सात मिनट की अवधि कम हो सकती है। संभोग का समय सीमा अगर आप तेरह मिनट तक खींचने में सफल रहते हैं तो आप सामान्य। अभी मैं आपको बता रहा हूं कि बच्चा पैदा करने के लिए कितनी बार आपको सेक्स करना पड़ता है। प्रेगनेंसी का पॉजिटिव रिजल्ट पाने के लिए कपल्स शुरुआत से कम से कम अठहत्तर बार सेक्स करते हैं। इसका टाइम पीरियड छः महीने से लेकर के एक सौ अट्ठावन दिन का होता है और एक सौ अट्ठानवे दिन का है। एक स्टडी के अनुसार ग्यारह सौ चौरानवे पेरेंट्स का सर्वे किया गया। स्टडी में पाया गया कि कपल्स कंसीव करने के लिए महीने में कम से कम तेरह बार सेक्स करते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बताया कि आप अपनी वाइफ को कैसे आप संतुष्ट कर सकते हैं। ये आपके दिमाग में है कि आपको कैसे संतुष्ट करना है, तभी आप परफेक्टली संतुष्ट आप कर पाएंगे। अगर आप जाके सीधे एक प्रेस की तरह आप स्टार्ट हो जाएंगे तो आप तो सेटिस्फाई हो जाएंगे, लेकिन आपकी वाइफ आपसे सेटिस्फाई नहीं होगी और फिर हो सकता है कुछ वो गलत कदम उठाए। तो आप अपना ख्याल रखें, आपकी वाइफ का ख्याल रखें और आप दोनों की जो बातें हैं आप दोनों के बीच सीमित रहेंगे तो आपके लिए अच्छा है। ये था मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।